नमस्कार दोस्तों, आप सभी भाइयों को राम राम। मैं सौरभ सर आप सभी का फिर से एक बार welcome करता हूं दोस्तों अपने इस GK Rajasthan by Chandra institute channel platform पे। काफी दिनों बाद हम लोग मिल रहे हैं दोस्तों, पीटेट की परीक्षा के बाद ये अब मुलाकात आपसे हो रही है और ये मुलाकात भी आपके लिए बहुत खास होने वाली है मेरे भाई, बहुत खास होने वाली है। उसका रीजन ये है दोस्तों, देखिए कई लोग ये सोचते होंगे जो हम लोग साथ जुड़े हुए हैं कि सर आप लोग साल भर नहीं आते हो, केवल लास्ट के एक दो महीने में आते हो, पढ़ाते हो, बस फिर खत्म हो जाता है काम। देखिए दोस्तों, उसका रीजन ये है ना कि थोड़ा सा आप जान ही रहे हो, हम लोग चंद्रा इंस्टीट्यूट के साथ जुड़े हुए हैं, पूरी टीम हमारी चंद्रा इंस्टीट्यूट से हम लोग जुड़े हुए हैं, आपकी सेवा में लगे हुए हैं। और चंद्रा इंस्टीट्यूट में जो हमारी क्लासेस होते हैं दोस्तों, हम लोगों की सभी टीचरों की काफी ज्यादा रश है बेटा, बहुत क्लासेस हैं, मतलब इतना लोड होता है टीचर के ऊपर कि एक दिन में तेरह घंटे चौदह घंटे वो क्लास दे रहा है, इतना टाइम देता है क्लासेस में इतना, और वो भी ऑफलाइन क्लासेस, ऑनलाइन की बात नहीं कर रहा हूं मैं अभी, ऑनलाइन छोड़ो, इसमें एक दो घंटे ऑनलाइन भी रहते हैं, तो मतलब एक दिन में टोटल रश, टोटल मिला के पंद्रह सोलह घंटे का रश हो जाता है हम लोगों के लिए पढ़ाने का। तो दोस्तों इसलिए बहुत कम मुलाकात हो पाती है, लेकिन ये आप सभी जानते हैं कि GK Rajasthan ने जब जिस भर्ती के लिए हाथ लगाया है उस भर्ती में परचम लहराया है। 2019 bstc एग्जाम, उसके करोड़ों अपने अपने ही भाइयों में हजारों लोग साक्ष्य हैं इसके लिए, हजारों भाइयों ने हमारे साथ पढ़ाई की, तैयारी की, खूब मेहनत किया और आज वो लोग एक अच्छे कॉलेज से अपना काम कर रहे हैं, bstc को आगे बढ़ा रहे हैं, अपना बीपीएड का काम कर रहे हैं। तो दोस्तों कहीं ना कहीं देखिए हम लोग फिर से जुड़े हैं और इसके लिए भाई कई लोग दिमाग में ना सर अचानक आज आप लोग लाइव कैसे आ गए, तो मैंने लिख रखा है हमारे लाइव आने का रीजन। देखिए दोस्तों, आपका rajasthan police की परीक्षा तिथि अनाउंस हो चुकी है, 24 और 25 जनवरी को होने वाली है परीक्षा। फॉर्म भरे जा चुके हैं, आप सब लोगों में से अधिकतर भाइयों के परिवार में से लोगों ने फॉर्म भरा होगा, क्योंकि ये ऐसी परीक्षाएं होती हैं जिसको लगभग हर घर का बच्चा डालता है, क्योंकि इसमें लगभग हर परिवार के बच्चे जाते हैं और हर एक बच्चे का सपना होता है पुलिस में भर्ती होना, दरोगा बनना, या फिर कोई अधिकारी बनना, या फिर एक अच्छा शिक्षक बनना, ऐसे सपने होते हैं हर बच्चे के। तो दोस्तों हमारी टीम, आप हमेशा जानते हैं कि हम लोग चैनलों पे बार बार अपने चैनल पे लाइव हुए हैं, bstc पीटेट को लेके पढ़ाया गया, तैयारी कराई गई, प्रैक्टिस दिया गया 2019 में, 2020 में, और सब मतलब परफॉर्मेंस तो वो बेटर थी दोस्तों कि जो लोग सालों से पढ़ रहा पढ़ा रहे थे ना, हम लोगों ने तीन महीनों में सब कुछ पलट दिया यार। बच्चों का इतना अच्छा सिलेक्शन रेशियो गया। आपके बीच से कई भाई बहन होंगे जुड़े हुए जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं पुराने समय से, वो इसके गवाह हैं।
और दोस्तों बस वही फिर से एक प्रयास है, देखो कोई पैसा नहीं है, कोई कास्ट आपसे नहीं कर रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट जा रहे हैं आपके साथ, फिर से फ्री ऑफ कॉस्ट जुड़ रहे हैं। Rajasthan police का जो पेपर आपका होना है 24 और 25 जनवरी को, इसका प्रैक्टिस सेशन लेके मैं कल से जुड़ रहा हूं आपके साथ। कल है 18 जनवरी, कल शुरुआत करूंगा मैं अपने सेक्शन के साथ 18 जनवरी से। ध्यान रखिएगा 18 जनवरी से आपका Reasoning का सेक्शन, Reasoning का सेक्शन लेके मैं जुड़ूंगा आपसे 12 पीएम पर। कितने बजे मेरे भाइयों? 12 पीएम पर आपके साथ जुड़ूंगा और काम होगा इन प्रश्नों पे, देखा जाएगा कैसे सवाल आते हैं। और ध्यान रखना, जैसे कई लोग सोच रहे होंगे गुरुजी अब क्या पढ़ाओगे, अब तो परीक्षा आ गई। बेटा हम पढ़ाने लाइव नहीं आए, पढ़ाता तो हर कोई है यार, पढ़ाता तो हर कोई है, लेकिन सिलेक्शन वो दिलाता है जिसे सही रास्ता पता होता है। बस ध्यान रखना, पढ़ाते बहुत सारे लोग हैं, हजारों कोचिंगें हैं, हजारों चैनल हैं पढ़ा रहे हैं, लेकिन दोस्तों सही रास्ता कौन सा है, किस रास्ते को पकड़ लें तो आराम से अपनी मंजिल पे पहुंच जाएं। वैसे रास्ता तो कोई भी आसान नहीं होता, लेकिन कुछ रास्ते जो सफलता दिलाते हैं, जब सफलता मिल जाती है तो लगता है कि यार ये बड़े आराम से मिल गई है ना। तो वो रास्ता दिखाने का काम ये चैनल कई बार कर चुका है और इस बार फिर से करेगा। भरोसा रखिएगा अपनी टीम पे, भरोसा रखिएगा इस चैनल पे, जैसा पिछले दो सालों में आपने किया है। भरोसा बनाए रखना। हमारा ये परिवार देखते देखते तीन लाख का पहुंच चुका है आप लोगों के प्यार और आशीर्वाद से दोस्तों। और ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखो, बहुत मजा आने वाला है, आप भी खुश हो जाओगे, देख लेना, ठीक है। देखिए Rajasthan police की भर्ती परीक्षा 24-25 को हो रही है दोस्तों, और इसके बारे में थोड़ा सी मैंने यहां लिखा हुआ है। इस पेपर में ध्यान देना मेरे भाई, Reasoning प्लस कंप्यूटर मिला के 60 क्वेश्चन है, और ये पूरा सेक्शन मैं आपको देने का प्रयास करूंगा बाई सौरभ सर, यानी मेरे द्वारा मेरे भाइयों, और मेरी पूरी टीम आपके साथ तैनात रहेगी जीएस के लिए भी, और बहुत जल्द हमारी पूरी टीम आपके साथ आ रही है। हमारे डायरेक्टर सर आपके साथ सहयोग करेंगे, बिल्कुल वो भी जुड़ेंगे आपके साथ, बहुत जल्द ही लाइव होंगे, और हम सब लोग मिलकर आपको एक अच्छा सा मोटिवेशन करना चाहेंगे जिससे कि आप एक सही डगर पे चल सको। परेशान ना होइए, बिल्कुल मिलवाएंगे आपसे सभी से हम, ठीक है ना। तो ध्यान रखना दोस्तों, ये जो सेक्शन है पूरा Reasoning प्लस कंप्यूटर का सेक्शन है, 60 प्रश्नों का सेक्शन है। इसको मैं कवर करने का पूरा प्रयास करूंगा कल से, यानी कि 18 तारीख से 18, 19, 20, 21, 22, 23, ये 6 दिन हमारे पास हैं। 6 दिन में कई लोग कहते हैं सर 6 दिन में क्या कर लोगे, हम छह दिन में आपको दिखाएंगे कि हमने आपको किस तरह से घुमा दिया, किस तरह से तैयार कर दिया, किस तरह से एक सही रास्ते की तरफ घुमा ले गए। अब तक आप भटक रहे थे, अब मैंने आपको एक सही रास्ते पे खड़ा कर दिया। बस बेटा चलते जाओ, चलते जाओ, सफलता मिल जाएगी। देखिएगा ये छह दिन भी बहुत है यार। हम लोगों का तो एक मॉडल पेपर दे दें और उतना पर्याप्त है आपके पेपर के लिए। उतने में आप 20-30% सवाल करके आ जाओगे, ये श्योरिटी देता हूं। परेशान मत हो, भरोसा रखिएगा इन अनुभव अनुभवी टीचरों पे अपने। जितने भी शिक्षक हमारे साथ जुड़ेंगे मेरे भाइयों, हम सभी लोगों ने ठीक ठाक पढ़ाया है, ज्यादा नहीं पढ़ाया लेकिन ठीक ठाक पढ़ाया है मेरे भाइयों, अच्छे खासे बच्चों को पढ़ा रहे हैं। तो भरोसा रखिएगा हमारी टीम पर, बस विश्वास करके जैसे कहा जाएगा वैसे तैयारी कर लो। आप पढ़ चुके होंगे कहीं ना कहीं से जरूर, अब तक आप पढ़ चुके होंगे, अब तक बचे नहीं होंगे। अब इस समय आप केवल फाइनल तैयारी कर रहे होंगे, फाइनल रिवीजन कर रहे होंगे, और उसी समय पर हम आपके साथ जुड़ेंगे और वही फाइनल रिवीजन एक सही दिशा में कराने का प्रयास करेंगे। बस और कुछ नहीं करेंगे, एक सही दिशा में आपको ले चलेंगे। और आपका प्रयास होना चाहिए मेरे भाइयों कि बस चीजों पे काम करिए, प्रैक्टिस करिए बार बार। क्योंकि देखिए दोस्तों, एक दोहा है, एक लाइन है, मुझे याद आती है कि करत करत अभ्यास ते जड़मत होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर पड़त निशान। मतलब करत करत अभ्यास ते, मतलब मेरे भाइयों बार बार अभ्यास करते रहने से, प्रैक्टिस करते रहने से एक जड़मत, जड़मत मतलब जो जिसे मूर्ख कहते हैं, वह भी बुद्धिमान हो सकता है। जैसे कि एक पत्थर पर नॉर्मली आप रस्सी रगड़ के देखिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हमारे गांव में जो कुएं होते हैं वहां जो एक घिरनी होती है जिस पर रस्सी खींचा जाता है, जरा कभी उसे पास से जाके देखिएगा, वहां गड्ढा बन चुका होगा। तो दोस्तों वो क्यों हुआ? क्योंकि रस्सी बार बार उस पर से आ जा रही है, तो वो प्रयास बार बार करते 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 उस पर वो निशान डाल दिए अपना। इसी तरह से मेरे भाइयों आने वाले ये छह दिन बेहतरीन सेशन होंगे आपके, ध्यान रखना। कल का सेशन मैं शुरू करूंगा और आपने अगर सहयोग बनाए रखा मेरे भाइयों तो 19, 20, 21, 22 और 23 रेगुलर आपको मैं इस सेक्शन से टॉप 50 देने वाला हूं। रेगुलर टॉप 50 चलेगा, ध्यान रखिएगा, रेगुलर रेगुलर समझ रहे हो, रेगुलर टॉप 50 होगा। जोड़ के देख लो कितने सवाल हो गए, शायद कहीं पढ़ते होंगे तो इतने सवाल आज तक नहीं हुए होंगे।
ठीक है ना, जोड़ के देख लो, एक दो तीन चार पांच, पांच दिन पचास सवाल यानी ढाई सौ प्रश्न में लगवाऊंगा आपको। ये तो रेगुलर की बात हो गई भैया, टाइमिंग रहेगी बारह पीएम की, ध्यान रखना बारह पीएम की टाइमिंग रहेगी। और इसी बीच में अगर आपकी संख्या हजार पार हुई तो एक दिन रखूंगा मैं महामैराथन। महामैराथन तो समझते हैं, सौ से डेढ़ सौ प्रश्न। जिन बच्चों ने दो हज़ार उन्नीस में हमारे साथ bstc में पार्ट लिया, दो हज़ार बीस में हमारे साथ तैयारी की इक्कीस में, उन बच्चों से पूछना, बताएंगे महामैराथन कैसी होती है GK Rajasthan. प्रश्न लगाने जब शुरू किए जाते हैं तो तीन चार घंटे कब निकल जाते हैं प्रैक्टिस में पता ही नहीं चलता। सौ डेढ़ सौ सवाल कब खत्म हो जाते हैं पता ही नहीं चलता, क्योंकि वहां पर आपका प्यार हमारे साथ जुड़ा हुआ होता है, आपका सहयोग हमारे साथ जुड़ा होता है। और हमारे टीचर तो इतना तक चैलेंज देते हैं कि आपकी संख्या बढ़ाते रहिए, हमारे सवाल चलते रहेंगे। ये श्योरिटी देता हूं बेटा, जब महामैराथन लेके हम लोग जुड़ेंगे आपके साथ इसी बीच में, और ये मैं सोचना कि बहुत लंबा समय पे, इसी बीच में किसी भी एक तारीख पर जिस दिन आप लोग सहमत हो गए और आपकी संख्या हमें हजार प्लस दिख गई, दिन में रेगुलर में बारह बजे लाइव आऊंगा, और जिस दिन आपने हजार प्लस कर लिया उसी दिन शाम को महामैराथन लेके जुड़ जाऊंगा डेढ़ सौ से दो सौ प्रश्नों के साथ। और जब तक आपकी संख्या बढ़ती रहेगी मेरा प्रैक्टिस चलता रहेगा, रुकेगा नहीं, हाथ देख लेना। आप भी साथ में प्रैक्टिस करते रहेंगे। और ये श्योरिटी देता हूं, पेपर से एक दिन पहले बस पूरा देख लेना, एक बार पेपर में चले जाना, उससे बाहर सवाल नहीं आएगा, ये भी श्योरिटी देता हूं दोस्तों। और साथ केवल यहीं तक नहीं है, साथ केवल यहीं तक नहीं है भाई, तुम्हारा पेपर कब है? चौबीस को है ना, तुम्हारा पेपर कब है? चौबीस को है ना, चौबीस की सुबह सुबह जुड़ूंगा फिर आपसे, ध्यान रखना चौबीस जनवरी, चौबीस जनवरी की सुबह में सिक्स ए एम, ये तो मैं अपनी तरफ से टाइम दे रहा हूं, जरूरत पड़ गई तो पांच बजे जुड़ जाऊंगा, जैसा तुम लोग कहोगे, कहोगे तो चार बजे से लाइव आऊंगा, कोई टेंशन नहीं है यार, हमारा काम है अपने भाइयों के साथ खड़े होना। ये तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है कि तुम क्या चाहते हो, है ना। ध्यान रखना दोस्तों, हमने कई बार ऐसा किया, मैं चार बजे सुबह में लाइव होकर पढ़ाया हूं bstc के पेपर के दिन, और बच्चे जब पेपर से बाहर निकले हैं तो हंगामा जानते हो क्या मचा है, अरे सर दस सवाल सेम टू सेम आए थे। भैया पेपर आउट आउट नहीं कराते हैं, पहले बता रहे हैं, बस मेहनत करते हैं बेटा। ये समझो कि ढाई सौ सवाल जो बनेगा वो कहां से बनेगा, सोच सोच के ही तो बनाएंगे, और कहां से बनाएंगे, उतनी मेहनत करेंगे तभी तो आपको ढाई सौ सवाल हल करवाएंगे।
तो बात को समझिएगा इस चीज को, उतनी मेहनत की जाती है और तब ऐसा परिणाम मिलता है मेरे भाइयों। 24 जनवरी जिस दिन आपका पेपर है उस दिन सुबह 6 बजे, ये तो मेरी टाइमिंग है, जरूरत पड़ गई तो 5 बजे और अच्छी संख्या आपने खुद कहा तो 4 बजे भी आपके साथ लाइव हो जाऊंगा। मैं ये मत समझना कि ठंड का मौसम है सर इतनी सुबह सुबह कैसे, वो छोड़ दीजिए हमारे जिम में। जब हम लोग कोई जिद लेते हैं ना तो वो जिद पूरा करते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, उसकी टेंशन आप मत लेना, ठीक है दोस्तों मेरे भाइयों। तो ये ध्यान रखना 24 तारीख को, और ऐसा मत समझना कि 24 तारीख को जुड़ेंगे तो सर केवल आप जुड़ूंगा तो कोशिश करूंगा कि उस दिन का हल्का फुल्का करंट भी आपको दे दिया जाए कि दिमाग में सब चीजें हल्की फुल्की चलती हैं, ज्यादा प्रेशर वाले नहीं, नॉर्मल सवालों के साथ जुड़ेंगे कि एक दिमाग भी चल जाए और ज्यादा टेंशन भी ना हो, है ना मेरे भाइयों। तो ध्यान रखिएगा इन चीजों को। इसके बाद कई लोग सोचेंगे सर उसके बाद क्या, तो परेशान मत होइए। 25 तारीख के बाद से 26 जनवरी से हम शुरुआत करेंगे आपके अपकमिंग एग्जाम bstc और पीटेट को हाईलाइट करेंगे फिर से। दो सालों में बहुत सारे बच्चों को एक अच्छा कॉलेज दिलाने में सहयोग किया गया है और हमारे आने वाले भाई बहनों को भी सहयोग किया जाएगा। 26 जनवरी से आपके bstc और पीटेट को लेकर मैं शुरू हो जाऊंगा लाइव, आपके साथ जुड़ना शुरू कर दूंगा और आगे ये लगातार जारी रहेगा जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाएगा। आपको भी पता है कि फॉर्म मार्च अप्रैल में आते हैं, एग्जाम जून जुलाई के आसपास होते हैं, तो उस तब तक जारी रहेगा जब तक आपका पेपर न हो जाए, तब तक हम इसके लिए जुड़ते रहेंगे आपके साथ, रेगुलर आपको टाइम देंगे, रेगुलर आपके साथ बने रहेंगे। बस तुम्हें अपने भाइयों को, बहनों को, जो आपके घर में छोटे हैं उनको बताना है। जैसे कई लोग कहेंगे सर मैं तो नहीं कर रहा, मैं क्या करूंगा भाई, मैं तो सर rajasthan police का फॉर्म नहीं डाला हूं सर, मैं क्यों लाइव आऊंगा। बेटा आप rajasthan police नहीं डाले हैं लेकिन bstc तो करने की सोच रहे होंगे, नहीं तो पीटेट तो जाना चाहेंगे ना भाई। देखो यार आज की डेट में सरकारी नौकरी सबका सपना है। दो बार के कोरोना ने ये तो एहसास दिला दिया है कि सरकारी नौकरी की वैल्यू क्या होती है, ये हम सब जान गए हैं, है ना मेरे भाई। तो इस समय ये सबसे बड़ा मुद्दा है हर परिवार में कि कम से कम एक दो बच्चे जो हमारे हैं वो सेलेक्टेड हों, सरकारी नौकरियों में काम करें, वो एक सही मौके पर रहें। तो दोस्तों हम इसके लिए आपके साथ जुड़ चुके हैं। बस एक चीज ध्यान रखना, जैसे अगर आपने rajasthan police का फॉर्म नहीं डाला, कोई बात नहीं मेरे भाई, आपके भाई ने डाला होगा, आपके बहन ने डाला होगा, आपके आस पड़ोस के लोगों ने डाला होगा, जरूर उनसे कहना कि भैया एक बार जुड़ के देखो, सर लोगों की क्लास को देखो कैसा लगता है। जबरदस्ती नहीं करना है यार, जबरदस्ती करके कभी किसी को कोई सही रास्ता दिखा सका है? कभी नहीं। हमारा काम है सुझाव देना, हमारा काम है शेयर कर देना, बस यही करना यार, बस इतना सहयोग कर देना, बस पर्याप्त है भाइयों, मुझे इतना बहुत है, ठीक है ना। मैं बस इतना ही करना कि जो ये आज की क्लास है, जो ये आज की वीडियो है ना, इसी को मेरे भाइयों अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर लेना। और मैं हमेशा एक बात कहता हूं सभी दोस्तों को कि मात्र पांच लोगों को शेयर करना। जितने हमारे पुराने स्टूडेंट जुड़े होंगे जान रहे होंगे कि सौरभ सर हमेशा कहते हैं कि बस पांच लोगों को शेयर कर दो। जानते हो इस पांच का मतलब क्या होता है यार? इस पांच को मिला के एक मुट्ठी बनती है, जिसके थोबड़े पे पड़ जाए उसका दांत टूट जाता है, है ना। और इस पांच को ऐसे ही माला भी पहनाई जाती है। तो भाई हमको किसी का चेहरा नहीं तोड़ना है, हमें बस एग्जाम की रीढ़ तोड़ देनी है। एग्जाम का जो पेपर है उसे एकदम आसान बना देना है आपके लिए। और इसके लिए मुझे मेरे भाइयों सभी पांचों लोगों की जरूरत है। मेरे सभी दोस्तों की इस मुट्ठी के बराबर जितने मेरे भाई हैं, इससे ज्यादा भी जो हैं वो सब मुझे अपना साथ दें। तो देखो न मजा आ गया तो कहना मुझे मेरे भाई। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट की गुजारिश है। पिछले ये सोचो कि दो सालों के अंदर हम लोग तीन लाख पहुंच चुके हैं। तीन लाख का ये आपका परिवार हो चुका है GK Rajasthan का। ये कैसे हुआ है? क्या ये मेरे कहने से हुआ है? नहीं भाई, ये पूरा सहयोग मेरे इन भाइयों का है। ये जो मेरे भाई है ना, ये मेरे साथ खड़े हैं। कौन मेरे भाई? भाई आप और कौन इस चैनल के साथ खड़े हैं, हमारी टीम के साथ खड़े हैं। और आप ही का प्यार है कि हम लोग हर साल आ जाते हैं आपके बीच में, है ना। हम लोग इस प्रयागराज की धरती से जुड़े हुए हैं, ठीक है। प्रयागराज आपके यूपी में आप सब जानते होंगे, वहां से हम लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं। ये पूरा चंद्रा का परिवार आपके साथ अब जुड़ चुका है और पूरी जी जान से हम लग चुके हैं। जैसे हम लोगों ने यूपी में हर एग्जाम में परचम लहराते हैं चंद्रा का, वही हाल होगा आपके एरिया में, आपके राज्य में। पिछले दो बारों में bstc और पीटेट में धुआंधार सफलता दी गई बच्चों को। इस बार rajasthan police से शुरुआत करेंगे। rajasthan police में बच्चों का भविष्य बनाने का प्रयास पूरा करेंगे मेरे भाइयों। एक बार साथ लेके जरूर देखना, न मजा आए तो कहना। क्लियर है मेरे भाइयों? और इसके बाद हम लोग अनवरत शुरू हो जाएंगे bstc और पीटेट के एग्जाम के लिए, लगातार आपके साथ जुड़े रहेंगे। बस आपको एक काम करते चलना है और वो है अपना सहयोग अपने इस भाई के साथ बनाए रखना। बस इतना करना मेरे भाइयों, अपना सहयोग अपने इस भाई के साथ बनाए रखना। बस देखना, जैसे अब तक आपके भाई बहनों का भविष्य बनाया गया वैसे ही आगे भी बनाते रहेंगे। ये संकल्प है हमारी टीम का दोस्तों, ठीक है ना। तो दोस्तों पूरा उम्मीद है कि कल 12 बजे 18 जनवरी को 12 बजे दोपहर में मैं जुड़ूंगा अपने सेशन के साथ में, आप भी आएंगे ये पूरी उम्मीद रखूंगा, और अपने भाइयों बहनों और दोस्तों को भी लाएंगे, है ना दोस्तों। क्योंकि एक लाइन याद आती है, खूब जमेगा रंग जब मिल बैठेंगे तीन यार। एक सुने होगे ना, बहुत पुराना एक प्रचार आता था जो अजय देवगन करते थे कि खूब जमेगा रंग जब मिल बैठेंगे तीन यार, आप, मैं और GK Rajasthan, है ना दोस्तों। तो बस इस बात को बनाए रखना, आपसे सहयोग की पूरी उम्मीद होगी और हम कहीं से भी आपको निराश नहीं करेंगे मेरे भाइयों। तो बस चलिए इसी आशा के साथ कल मिलूंगा आप सभी से 12 बजे। लेकिन दोस्तों ध्यान रखना, एक बार इस वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर कर लो, सभी ग्रुपों के साथ शेयर कर लो मेरे भाई, क्योंकि देखिए मैं पैसा नहीं ले रहा हूं, ये चैनल किसी से चार्ज नहीं कर रहा है, फ्री में हम दे रहे हैं। और फ्री की चीजों में अगर अच्छी चीजें मिल जाएं तो बेटा बहुत फायदेमंद होती हैं, लेकिन जब आप समझ पाएंगे तब, ये ध्यान रखिएगा। फ्री में आपको ये मिल रहा है, इतना बढ़िया प्रयास मिल रहा है, अनुभवी शिक्षक मिल रहे हैं जिनका एक दबदबा है अपने क्षेत्र में, वो टीचर्स आपको मिलेंगे, वो आपको प्रैक्टिस कराएंगे, आपको तैयार करेंगे, लेकिन सहयोग आपसे भी हमें चाहिए मेरे भाइयों। बस इतना जरूर कर देना कि इस वीडियो को जो आज हम लोग जुड़े हुए हैं, एक बार अपने सभी दोस्तों में, सभी ग्रुपों में मेरे भाई शेयर जरूर कर लेना, इतना सहयोग जरूर करना अपने इस भाई का, इतनी उम्मीद जरूर रखूंगा। पिछले दो सालों में बच्चों ने इतना सहयोग, आप सोचिए सात सात हजार बच्चे, आठ आठ हजार बच्चे तब लाइव होते थे जब हमारे पास केवल एक लाख लड़के लाइव सब्सक्राइबर थे। सोचिए एक लाख बच्चों के रहने में हम लोग सात हजार आठ हजार लोग लाइव होते थे, दो लाख हुआ, चौदह पंद्रह हजार का हमारा परिवार पहुंच गया लाइव होने में। ये आपका ही सहयोग था दोस्तों। तो आज तो तीन लाख पर हम लोग हैं, क्या आज बीस हजार का नहीं बनता? लेकिन चलो मैं इतना लालच नहीं करूंगा, मैं कोशिश करूंगा, आपसे ये उम्मीद करूंगा कि धीरे धीरे आप हमें दो तीन दिनों में हजार तक पहुंचाएंगे और फिर आप देखना खुद ब खुद न चाहते हुए भी आपको आना पड़ेगा हमारे साथ, ये हमारी खासियत रहेगी। तो चलिए मेरे भाइयों, मिलता हूं कल आपसे, कुछ बेसिक चीजों के साथ जुड़ूंगा। कल का पहले दिन का सेशन बहुत धमाकेदार होगा, कुछ टॉपिकों के बेसिक के साथ जुड़ेंगे, बातें करेंगे आपके पेपर को लेकर के, कुछ ऐसे सवाल जो प्रीवियस ईयर में आए हैं उनका पैटर्न समझाने का प्रयास करूंगा, कोशिश करूंगा कि चीजों को दिमाग में बैठा सकूं। आपको बस तैयार रहना है हमारे साथ में कल बारह बजे, और एक बार इसे जरूर शेयर कर लेना अपने सभी ग्रुपों में। मिलता हूं आप सभी से, तब तक के लिए मैं सौरभ सर आप सभी से अलविदा लेता हूं दोस्तों। राम राम, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद भाइयों।